हाँ, नमस्कार दोस्तों, गुजरात डेयरी फार्मिंग में आपका स्वागत है। गुजरात डेयरी फार्मिंग हमेशा से आपके हित में और आपको अनुरूप और एक हकीकत को बयां करती है, ठीक है। तो इसलिए हमारे चैनल पे अगर आप नए आए हो तो subscribe कर लो, और अगर आपने ऑलरेडी subscribe कर रखा है तो थैंक यू सो मच. तो जैसे हमने अगले वीडियो में बात किया था कि जो छः हज़ार एक सौ पचास रुपये जो है उसे कम कैसे करते हैं, तो उसके बारे में अगली वीडियो में मैंने नहीं बताया था। इस वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल के साथ बताऊंगा कि जैसे कि 16 लीटर जो दूध दे रही थी हमारी गाय, वो चार सौ अस्सी रुपये पर डे होता था, ठीक है, यानी कि पर मंथ चौदह सौ चार सौ का हो जाता था, जिसमें छः हज़ार निकाल के हमारे आठ हज़ार पाँच सौ बच जाते थे एक गाय के ऊपर, ठीक है। और जब वो सोलह लीटर दूध देती है तो वो दो सौ पाँच रुपये का खाएगी, यानी कि पाँच किलो फीड पंद्रह से सत्रह के बीच में ग्रीन पाउडर, तीन से पाँच के बीच में ड्राई पाउडर खा जाएगी, ठीक है। उसके बाद हमने बात किया था कि बारह लीटर पे आएगी तो एक सौ सत्तर रुपये का खर्चा होगा, क्योंकि यहाँ फीड कम हो जाएगी। तो अब आपको जो है यहाँ से यहाँ तक जब बारह पे आ जाते हो तो फीड कम कर देनी है, वो किसी भी मंथ पे आप आ सकते हो। ड्राई गाभिन होने के बाद भी हो सकता है या गाभिन से पहले भी milk में कमी हो सकती है, ठीक है। जब वो बारह लीटर पे आ जाती है तो फीड जो है वो पाँच किलो नहीं खाएगी, एक किलो कम हो जाएगा, यानी कि चार किलो के आसपास रहेगा, दो किलो सुबह दो किलो शाम को। तो जो फीड है जो चार किलो, ठीक है, तो ये जो है आपको एक सौ सत्तर रुपये जो है आपका टोटल खर्चा हो जाएगा पर डे का, जिसके अंदर हमने ड्राई पाउडर ग्रीन पाउडर ये सब कुछ यहाँ पे जोड़ लिया है, ठीक है। तो एक सौ सत्तर रुपये के हिसाब से अगर बारह लीटर पे देखेंगे तो सत्तावन सौ रुपये का आपको खर्चा आ जाएगा पर मंथ का। अगर उसको यहाँ से सॉरी इक्यावन सौ रुपये का आपको खर्चा आ जाएगा पर मंथ का। और दस हज़ार में से अगर आप आठ सौ में से माइनस करोगे तो आपको सत्तावन सौ रुपये आपके बच जाएंगे, ठीक है। यहाँ तक तो आपको ठीक है कि पाँच हज़ार रुपये आपको एक गाय से मिल रहे हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन जब ये दस लीटर पे आ जाएगी, जब दस पे आती है तो उसको तीन के जी फीड दीजिए, यानी कि नब्बे रुपये का जो पर मंथ सत्ताईस सौ रुपये का होता है, ठीक है। और जब वो आठ पे आ जाएगी, हाँ, और जब वो दस के जी पे है, यानी कि आठ से लेकर दस के बीच में जो है मिल्किंग जो है उसका तीन किलो फीड उसका रहेगा, ठीक है। उसके बाद जो दस किलो दूध और आठ किलो के बीच में अगर बात करेंगे तो तीन सौ से दो सौ चालीस के आसपास होता है, जो आपका नौ हज़ार के आसपास हो जाएगा, नौ से सात आठ के बीच में, ठीक है, नौ सात आठ के बीच में हो जाएगा आपका। तो ये जो है सत्ताईस सौ रुपये।
पर मंथ का खर्चा है, ठीक है, जिसके अंदर हम पचास रुपये जो है ये ऐड करते हैं, जो अपना ग्रीन पाउडर और ड्राई पाउडर होता है, और टोटल उसका पंद्रह सौ होता है। तो अगर ये आपकी बचत जो है वो दस से आठ के बीच लीटर के बीच में आपकी जो बचत है वो छः हज़ार तीन सौ ही रहेगी, ठीक है। तो खर्चा कितना हो जाएगा, बचेगा कितना आपको, अड़तालीस सौ रुपये एक महीना दो महीना इस हिसाब से, ठीक है। जब वो चार लीटर पे आ जाती है, ठीक है, तो एक सौ बीस रुपये का आपका milk होगा, ठीक है, वो दो किलो फीड देना है उसे, और ये जो दो किलो फीड आ जाएगा, यानी कि एक किलो सुबह दो शाम को दो, या दो किलो एक साथ शाम को दे दो, मिनरल मिक्सचर कंपलसरी, ठीक है, ये तो सब में आ जाएगा, मिनरल मिक्सचर तो सब में देना है, ठीक है। तो जब ये साठ रुपये का आपको पड़ेगा तो बारह सौ होगा, और पंद्रह सौ आप जो है फीड का जोड़, ग्रीन पाउडर ड्राई पाउडर का जोड़ लीजिए तो आपका हो जाएगा सत्ताईस सौ रुपये का, ठीक है। ये जो सत्ताईस सौ रुपये है, अब ये आपको पर मंथ लगेंगे, लेकिन यहाँ सत्ताईस सौ में आपको कोई नुकसान ही नहीं होगी, मन की नौ सौ रुपये आपको पर मंथ बचेंगे, नौ सौ ही बचेंगे, क्योंकि ये जो दो महीने लास्ट के होते हैं ना, दो से तीन महीने, ये बहुत ही हार्डनेस हो जाते हैं। अगर एक से आप ती, दो से तीन पशु रखते हो तो ये दो तीन महीने जो है ड्राई पीरियड होता है तो वो काफ़ी मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो सत्ताईस सौ में से नौ सौ बचेंगे, लेकिन अगर मान लीजिए दो महीने अगर आपकी ड्राई जो है वो ड्राई पे चली गई, ड्राई पीरियड पे आ गई, तो जब वो दो महीने तक अगर वो ड्राई पीरियड पे रहेगी तो आपको सत्ताईस सौ रुपये तो पर मंथ खर्चा लगेगा ही लगेगा, ये तो लगने ही वाला है। इनकम कुछ भी नहीं है, milk जा नहीं रहा है, इनकम कुछ भी नहीं है, लेकिन दो किलो फीड और सत्रह से तीन के बीच में सूखा और हरा, ये आपका पर मंथ कंपलसरी लगेगा, यानी कि पंद्रह सौ रुपये वो और बारह सौ ये, यानी कि सत्ताईस सौ आपको पर मंथ लगेंगे, जो आपको चार हज़ार चार, पाँच हज़ार चार सौ, पाँच हज़ार चार सौ रुपये जो है पर मंथ आपको खर्चा इसका रहेगा, ठीक है। अगर मान लीजिए दो महीना गई या डेढ़ महीना गई, अगर डेढ़ जितनी कम जाएगी उतना फ़ायदा रहेगा आपको, लेकिन अगर मान लीजिए कि वो दो महीने चली गई तो फिर ये आपको पाँच हज़ार चार सौ रुपये आपको लगेंगे, और ये सबको लगते हैं, ठीक है। दोस्तों ये हकीकत है और ये आ, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। ऐसा नहीं है कि मैं किसी यूट्यूब में देख के या किसी को फार्म पे जाके उसका इंटरव्यू लेकर मैं आपको बता रहा हूँ, जो भी है ये हकीकत है और ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। मेरे पास सोलह लीटर वाली जो गाय है आ, उसकी मैंने आपको पूरी इनकम आपको बताई है कि लास्ट में जब वो दो महीना अगर चली गई, जाती नहीं है गाय जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा एक से डेढ़ महीने के आसपास ही ड्राई पे जाती है, तब तक वो चार लीटर के आसपास आपको दूध देगी दोनों टाइम का मिला के, तो वो आपको पर मंथ तो नौ सौ देगी ही देगी, मतलब वो आपके सर के ऊपर नहीं पड़ेंगी, लेकिन वो एक से दो महीने के बीच में जाएगी तो पाँच हज़ार चार सौ रुपये आप उसका गिन लीजिए।
ठीक है, ये कंपलसरी खर्चा रहेगा, इसको आप कम नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है कि हम फीड बंद कर देंगे, हरा सूखा ज़्यादा कर देंगे, नहीं, इससे बहुत बड़ी नुकसानी हो सकती है। और वो नुकसानी है कि जब पशु ड्राई पे होता है तो उसके पेट के अंदर जो बच्चा पल रहा है वो कमज़ोर हो जाएगा अगर हम फीड बंद कर देंगे और मिनरल मिक्सचर बंद कर देंगे तो। तो ये दो किलो फीड और मिनरल मिक्सचर हमें कंटिन्यू रखना है। ठीक है दोस्तों, तो कैसी लगी आपको वीडियो? अगर अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिएगा भाई, सपोर्ट कीजिएगा। मैं इसी तरह से वीडियो लाता रहूँगा और हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कि इन टोटल यानी कि एक महीने के अंदर से बच्चा देने से, बच्चा मान बच्चा देने के बाद से लेकर ड्राई पीरियड और वापस बच्चा देने के बाद तक का जो समय है 305 दिन का, उसमें वो कितना milk होता है, 16 से 4 लीटर के बीच के अंदर का पर मंथ का मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि वो कितना खर्चा उसका हो जाता है और कितना लास्ट में आपको बच के निकल आता है, तो उसकी भी हम बात करेंगे। आ, सीमन में कितना खर्चा आ जाता है और आ, सीमन में कितना खर्चा आता है, उसके बाद फीड में कितना खर्चा आता है, हरा सूखा कितना जाएगा, हम सारी चीज़ों के ऊपर आपके ऊपर बात करेंगे और अच्छे से समझाऊंगा, आपको समझ में भी आ जाएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.